हिंदी साहित्य के रसिकों को शेफाली शर्मा का सादर नमस्कार। इंद्रायण की कहानी श्रृंखला में आज मैं आपके सामने उपस्थित हूँ श्री पांडे बेचन शर्मा उग्र की कहानी लेकर, जिसका शीर्षक है उसकी माँ। पांडे जी का जन्म सन 1901 में हुआ था। पत्र संपादक रहने के अतिरिक्त ये प्रसिद्ध उपन्यासकार, नाटककार तथा कहानीकार भी हैं। दिल्ली का दलाल, चंद हसीनों के खतूत, सरकार तुम्हारी आँखों में, शराबी आदि उनके उपन्यास हैं। नाटकों में डिक्टेटर, चार बेचारे, उज़बक, चुंबन ये प्रहसन हैं। महात्मा ईसा ऐतिहासिक नाटक है। गंगा का बेटा पौराणिक नाटक है जो अत्यंत प्रसिद्ध हुए। इनकी कहानियों में अनेक संग्रह हैं। गल्पांजलि, रेशमी इंद्रधनुष, चिंगारियाँ, निर्लज्जा, बलात्कार, दोजख की आग, शैतान मंडली, क्रांतिकारी कहानियाँ, चॉकलेट, दिल्ली का खूंखार, मौला आदि हमें आज इन संग्रहों के रूप में मिलते हैं। ये सन 1920 से कहानी रचना करते चले आ रहे हैं। इनकी सर्वप्रथम कहानी बनारस के समाचार पत्र आज में सन 1920 में प्रकाशित हुई थी। स्वभाव और शैली में दोनों ही तरह से उग्र जी ने अपने उपनाम को सार्थक किया है। इनकी शैली की सम्मोहन शक्ति की विशेष प्रशंसा हुई है। उसकी माँ उग्र जी की प्रसिद्ध कहानियों में से एक है। इसमें भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में जूझने वाले बलिदानी नवयुवकों की सजीव झांकी के अतिरिक्त एक माँ की अतल ममता तथा निश्चलता का यथार्थ चित्रांकन हुआ है। यह कहानी भाव प्रधान है। इसमें जहाँ एक ओर माँ की वत्सल सरलता विस्मित करती है तो नवयुवकों की देशभक्ति का पवित्र पागलपन उद्बोधित करता है। नवयुवकों की ओजस्वी भावुकता सामान्य माँ को भारत माता का स्वरूप देती है। इससे उसकी माँ का शीर्षक माँ तथा भारत माता दोनों की ओर संकेत करता है। लाल नाम भी साभिप्राय है, जो इस कहानी का मुख्य पात्र है। तो व्यक्तिवाचक संज्ञा के अतिरिक्त भारत माता के सच्चे लाल की अर्थ व्यंजना भी इसमें होती है। इसके साथ साथ उग्र जी का सजीव, सशक्त भाषा शैली और संयत कवित्व के द्वारा कहानी को एक प्रारूप देना अद्भुत रूप से घटित हुआ है। तो चलिए आइए सुनते हैं कहानी उसकी माँ, जिसके लेखक हैं पांडे बेचन शर्मा उग्र।
दोपहर को जरा आराम करके उठा था। अपने पढ़ने लिखने के कमरे में खड़ा खड़ा धीरे धीरे सिगार पी रहा था और बड़े बड़े अलमारी में सजे पुस्तकालय की ओर निहार रहा था। किसी महान से लेखक की कोई महान कृति उनमें से निकालकर देखने की बात सोच रहा था, मगर पुस्तकालय के एक सिरे से दूसरे सिरे तक मुझे महान ही महान नज़र आए। कभी गेटे, कभी रूसो, कभी मैजिनी, कहीं नित्शे, कहीं शेक्सपियर, कहीं टॉल्स्टॉय, कहीं ह्यूगो, कहीं मोपासा, कहीं Dickens, Spenser, Macaulay, Milton, Moliere, उफ। इधर से उधर तक एक से एक महान ही तो थे। आखिर मैं किसके साथ चंद मिनट मन बहलाव करूँ, यह निश्चय ही न हो सका। महानों के नाम ही पढ़ते पढ़ते परेशान हो गया। इतने में मोटर का भौं भौं सुनाई पड़ा। खिड़की से झांका तो सुरमई रंग की कोई फिएट गाड़ी खड़ी दिखाई पड़ी। मैं सोचने लगा, शायद कोई मित्र पधारे हैं। अच्छा ही है, महानों से जान बची। जब नौकर ने सलाम कर आने वाले का कार्ड दिया, तब मैं कुछ घबराया। उस पर शहर के पुलिस सुपरिंटेंडेंट का नाम छपा था। ऐसे बेवक्त ये कैसे आए? पुलिस पते भीतर आए। मैंने हाथ मिलाकर एक चक्कर खाने वाली गद्दीदार कुर्सी पर उन्हें आसन दिया। वह व्यापारिक मुस्कुराहट से लैस होकर बोले, इस अचानक आगमन के लिए आप मुझे क्षमा करें। आज्ञा हो, मैंने भी नम्रता से कहा। उन्होंने पॉकेट से एक डायरी से एक तस्वीर निकाली। देखिए इसे, जरा बताइए तो आप पहचानते हैं इसको? हाँ पहचानता तो हूँ। जरा सहमते हुए मैंने बताया। इसके बारे में मुझे आपसे कुछ पूछना है। पूछिए, इसका नाम क्या है? लाल। मैं इसी नाम से बचपन से ही इसे पुकारता आ रहा हूँ, मगर यह पुकारने का नाम है। एक नाम कोई और है सो मुझे स्मरण नहीं। कहाँ रहता है ये? सुपरिंटेंडेंट ने पुलिस की धूर्त दृष्टि से मेरी ओर देखकर पूछा। मेरे बंगले के ठीक सामने एक दो मंजिला कच्चा पक्का मकान है, उसी में वह रहता है। वह है और उसकी बूढ़ी माँ। बूढ़ी माँ का क्या नाम है? जानकी। और कोई नहीं है क्या इसके परिवार में? दोनों का पालन पोषण कौन करता है? सात आठ वर्ष हुए लाल के पिता का देहांत हो गया। अब उस परिवार में वह और उसकी माता ही बचे हैं।
उसका पिता जब तक जीवित रहा, बराबर मेरी जमींदारी का मुख्य मैनेजर रहा। उसका नाम रामनाथ था। वही मेरे पास कुछ हज़ार रुपए जमा करके गया था, जिससे अब तक उसका खर्चा वर्चा चल रहा है। लड़का कॉलेज में पढ़ रहा है, जानकी को आशा है वह साल दो साल बाद कमाने और परिवार को संभालने लगेगा। मगर क्षमा कीजिए, क्या मैं यह पूछ सकता हूँ कि आप उसके बारे में क्यों इतनी पूछताछ कर रहे हैं? यह तो मैं आपको नहीं बता सकता, मगर इतना आप समझ लें, यह सरकारी काम है, इसलिए आज मैंने आपको इतनी तकलीफ़ दी है। अजी इसमें तकलीफ़ की क्या बात है, हम तो सात पुश्त से सरकार के फर्माबरदार रहे हैं। और कुछ आज्ञा? एक बात और, पुलिसपति ने गंभीरता से धीरे से कहा, मैं मित्रता आपसे निवेदन कर रहा हूँ, आप इस परिवार से ज़रा सावधान और दूर रहें। फिलहाल इससे अधिक मैं कुछ नहीं कहना चाहता। लाल की माँ, एक दिन जानकी को बुलाकर मैंने समझाया, तुम्हारा लाल आजकल क्या पाजीपन करता है? तुम उसे केवल प्यार प्यार ही करती हो ना? हम्म, भोगोगी। क्या है बाबू, उसने कहा, लाल क्या करता है? मैं तो उसे कोई बुरा काम करते नहीं देखती। बिना किए ही तो सरकार किसी के पीछे नहीं पड़ती ना। हाँ, लाल की माँ बड़ी धर्मात्मा, विवेकी और न्यायी सरकार यह है। जरूर तुम्हारा लाल कुछ करता होगा। माँ, माँ, पुकारता हुआ उसी समय लाल भी आया, लंबा, सुडौल, सुंदर, तेजस्वी। माँ, उसने मुझे नमस्कार कर जानकी से कहा, तू यहाँ भाग आई है, चल तो मेरे कई सहपाठी वहाँ खड़े हैं, उन्हें चटपट कुछ जलपान करा दे, फिर हम घूमने जाएँगे। अरे, जानकी के चेहरे की झुर्रियाँ चमकने लगी, कांपने लगी। उसे देखकर, तू आ गया लाल, चलती हूँ भैये, पर देख तो तेरे चाचा क्या शिकायत कर रहे हैं, तू क्या पाजीपन करता है बेटा? क्या है चाचा जी? उसने सविनय सुमधुर स्वर से मुझसे पूछा, मैंने क्या अपराध किया है? मैं तुमसे नाराज हूँ लाल, मैंने गंभीर स्वर में कहा। क्यों चाचा जी? तुम बहुत बुरा कर रहे हो, जो सरकार के विरुद्ध षड्यंत्र करने वालों के साथी हो। हाँ हाँ, तुम हो। देखो लाल की माँ, इसके चेहरे का रंग उड़ गया यह सोचकर कि यह खबर मुझे कैसे मिली। सचमुच एक बार उसका खिला हुआ रंग जरा मुरझा गया मेरी बातों से, पर तुरंत ही वह संभला। आपने गलत सुना है चाचा जी, मैं किसी षड्यंत्र में नहीं। हाँ, मेरे विचार स्वतंत्र अवश्य हैं। मैं ज़रूरत बेज़रूरत जिस तिस के आगे उबल अवश्य उठता हूँ। देश की दुर्बलता पर उबल उठता हूँ, इस पशु हृदया परतंत्रता पर उबल उठता हूँ। तुम्हारी ही बात सही, तुम षड्यंत्र में नहीं, विद्रोह में नहीं, पर यह बकबक क्यों?
इससे फ़ायदा क्या? तुम्हारी इस बकबक से न तो देश की बुराई दूर होगी और न पराधीनता। तुम्हारा काम पढ़ना है, पढ़ो। इसके बाद कर्म करना होगा, परिवार और देश की मर्यादा बचानी होगी। तुम पहले अपने घर का उद्धार तो कर लो, तब सरकार के सुधार का विचार करना। उसने नम्रता से कहा, चाचा जी, क्षमा कीजिए, इस विषय में मैं आपसे विवाद नहीं करना चाहता। चाहना होगा, विवाद करना होगा। मैं केवल चाचा जी नहीं, तुम्हारा बहुत कुछ हूँ। तुम्हें देखते ही मेरी आँखों के सामने रामनाथ नाचने लगते हैं। तुम्हारी बूढ़ी माँ घूमने लगती है। भला मैं तुम्हें बेहाथ होने दे सकता हूँ? इस भरोसे न रहना। इस पराधीनता के विवाद में चाचा जी, मैं और आप दो भिन्न सिरों पर हैं। आप कट्टर राजभक्त हैं, मैं कट्टर राजविद्रोही। आप पहली बात को उचित समझते हैं कुछ कारणों से और मैं दूसरी को दूसरे कारणों से। आप अपना पथ छोड़ नहीं सकते अपनी प्यारी कल्पनाओं के लिए। मैं अपना भी नहीं छोड़ सकता। तुम्हारी कल्पनाएँ क्या हैं? सुनूं भी, जरा मैं भी जान लूँ कि अब के लड़के कॉलेज की गर्दन तक पहुँचते पहुँचते कैसे कैसे हवाई किले उठाने के सपने देखने लगते हैं। जरा मैं भी सुनूं बेटा। मेरी कल्पना यह है कि जो व्यक्ति समाज या राष्ट्र किसी अन्य व्यक्ति समाज या राष्ट्र के नाश पर जीता हो, उसका सर्वनाश हो जाए। जानकी उठकर बाहर चली। अरे तू तो जमकर चाचा से जूझने लगा। वहाँ चार बच्चे बेचारे दरवाजे पर खड़े होंगे। लड़ तू, मैं जाती हूँ। उसने मुझसे कहा, समझा दो बाबू, मैं तो आप ही कुछ नहीं समझती, फिर इसे क्या समझाऊँगी? उसने फिर लाल की ओर देखा, चाचा जो कहें, मान जा बेटा, ये तेरे भले के लिए ही कहेंगे। वह बेचारी कमर झुकाए उस साठ बरस की वयस में घूंघट संभाले चली गई। उस दिन उसने मेरी और लाल की बातों की गंभीरता नहीं समझी। मेरी कल्पना यह है कि उचित स्वर से लाल ने कहा, ऐसे दुष्ट, नाशक व्यक्ति समाज या राष्ट्र के सर्वनाश में मेरा भी हाथ हो। तुम्हारे हाथ दुर्बल हैं, उनसे जिनसे तुम पंजा लेने जा रहे हो। चर्रर मर्रर हो उठेंगे, नष्ट हो जाओगे। चाचा जी, नष्ट हो जाना तो यहाँ का नियम है। जो संवारा गया है वह बिगड़ेगा ही ना। हमें दुर्बलता के डर से अपना काम नहीं रोकना चाहिए। कर्म के समय हमारी भुजाएँ दुर्बल नहीं, भगवान की सहस्र भुजाओं की सखी हैं। तो तुम क्या करना चाहते हो? जो भी मुझसे हो सकेगा करूँगा। षड्यंत्र जरूरत पड़ी तो जरूर। विद्रोह? हाँ अवश्य। हत्या? हाँ हाँ हाँ। बेटा, तुम्हारा माथा न जाने कौन किताब पढ़ते पढ़ते बिगड़ रहा है। सावधान।
मेरी धर्मपत्नी और लाल की माँ एक दिन बैठी बातें कर रही थी कि मैं पहुँच गया। कुछ पूछने के लिए कई दिनों से मैं उसकी तलाश में था। क्यों लाल की माँ? लाल के साथ किसके लड़के आते हैं तुम्हारे घर में? मैं क्या जानूं बाबू? उसने सरलता से कहा, मगर वे सभी मेरे लाल की ही तरह मुझे बहुत प्यारे लगते हैं, सब लापरवाह। वे इतना हँसते गाते और हो हल्ला मचाते हैं कि मैं मुग्ध हो जाती हूँ। मैंने गुस्से भरी सांस ली हम्म ठीक कहती हो। वे बातें कैसी करते हैं, कुछ समझ पाती हो? बाबू, वे लाल की बैठक में बैठते हैं। कभी कभी जब मैं उन्हें कुछ खिलाने पिलाने जाती हूँ, तब बड़े प्रेम से मुझे माँ कहते हैं। मेरी छाती फूल उठती है, मानो वे मेरे ही बच्चे हैं। हम्म मैंने फिर सांस ली। एक लड़का उनमें बहुत ही हंसोड़ है, खूब तगड़ा और बली दिखता है। लाल कहता था, वह डंडा लड़ने में, दौड़ने में, घूसेबाजी में, खाने में, छेड़खानी में, हो हो हा हा कर हंसने में समूचे कॉलेज में फ़र्स्ट है। उसी लड़के ने एक दिन जब मैं हलवा परस रही थी, मेरे मुख की ओर देखकर कहा, माँ, तू तो ठीक भारत माता सी लगती है। तू बूढ़ी, वह बड़ी। उसका हिमालय उजला है तेरे केश। हाँ, मैं नक्शे में साबित करता हूँ तू भारत माता है। सर तेरा हिमालय, माथे की दोनों गहरी बड़ी रेखाएँ गंगा और जमुना, यह नाक विंध्याचल, ठोड़ी कन्याकुमारी और छोटी बड़ी झुर्रियाँ रेखाएँ भिन्न भिन्न पहाड़ और नदियाँ हैं। जरा पास आ मेरे, तेरे केशों को पीछे से आगे बाएँ कंधे पर लहरा दूँ। वह बर्मा बन गया। बिना उसके भारत माता का श्रृंगार शुद्ध न होगा। जानकी उस लड़के की बातें सोचकर गदगद हो रही थी। बाबू, ऐसा ढीठ लड़का, सारे बच्चे हँसते रहे और उसने मुझे पकड़कर मेरे बालों को बाहर कर अपना बर्मा तैयार कर लिया। कहने लगा, देख, तेरा यह दाहिना कान कच्छ की खाड़ी है, बंबई के आगे वाली, और यह बायां बंगाल की खाड़ी। माँ, तू सीधा मुँह करके जरा खड़ी हो। मैं तेरी ठुड्डी के नीचे उसके दो अंगुल के फासले पर हाथ जोड़कर घुटनों पर बैठता हूँ। ठोड़ी तेरी कन्याकुमारी। <laughs> और मेरे जुड़े जरा तिरछे हाथ, लंका। हा हा हा, बोल, भारत माता की जय। सब लड़के ठहाका लगाकर हंसने लगे। वह घुटने टेक कर हाथ जोड़कर मेरे पांवों के पास बैठ गया। मैं हक्की बक्की सी हंसने वालों का मुँह देखने लगी। बाबू, वे सभी बच्चे मेरे लाल हैं। सभी लोग मुझे माँ गाकर कहते हैं।
उसकी सरलता मेरी आँखों में आँसू बनकर छा गई। मैंने पूछा, लाल की माँ, और भी वे कुछ बातें करते हैं? लड़ने की, झगड़ने की, गोला, गोली या बंदूक की? अरे बाबू, उसने मुस्कुराकर कहा, वे सभी बातें करते हैं। उनकी बातों का कोई मतलब थोड़े ही होता है। सब जवान हैं, लापरवाह हैं, जो मुँह में आता है बकते हैं। कभी कभी तो पागलों सी बातें करते हैं। महीने भर पहले एक दिन लड़के बहुत उत्तेजित थे। वे जब बैठक में बैठकर गलचौर करने लगते, तब कभी कभी उनका पागलपन सुनने के लोभ में मैं दरवाजे से सट कर और छिप कर खड़ी हो जाती हूँ। न जाने कहाँ लड़कों को सरकार पकड़ रही है, मालूम नहीं पकड़ती भी है या वे यूँ ही गप हाँकते हैं। मगर उस दिन वे यही बक रहे थे, कहते थे, पुलिस वाले संदेह पर भले आदमी के बच्चों को त्रास देते हैं, मारते हैं, सताते हैं। वह अत्याचारी पुलिस की नीचता है। ऐसी नीच शासन प्रणाली को स्वीकार करना अपने धर्म को, आत्मा को, परमात्मा को भुलाना है। धीरे धीरे घुलाना और मिटाना है। एक ने उत्तेजित भाव से कहा, अजी, ये परदेशी कौन लगते हैं हमारे, जो हमें बरबस राजभक्त बनाए रखने के लिए हमारी छाती पर तोप का मुँह लगाए अड़े और खड़े हैं? उफ, इस देश के लोगों के हिये की आँखें मुंद गई हैं। तभी तो इतने जुल्मों पर भी आदमी आदमी से डरता है। ये लोग शरीर की रक्षा के लिए अपनी अपनी आत्मा की चिता संवारते फिरते हैं। नाश हो इस परतंत्रतावाद का। दूसरे ने कहा, लोग ज्ञानी ना हो सके, इसलिए सरकार ने हमारे पढ़ने लिखने के साधनों को अज्ञान से भर रखा है। लोग वीर और स्वाधीन न हो सकें, इसलिए अपमानजनक और मनुष्यता कानून को मसलने वाले कानून गढ़े हैं। गरीबों को चूस कर सेना के नाम पर पले हुए पशुओं को शराब से, कबाब से मोटा ताज़ा रखती है यह सरकार। धीरे धीरे जोंक की तरह हमारे देश का धर्म, प्राण और धन चूसती चली जा रही है। यह लूटक शासन प्रणाली, नाश हो इस प्रणाली का, इस प्रणाली की तस्वीर सरकार का। तीसरा वही बंगड़ बोला, सबसे बुरी बात यह है जो सरकार रोब से, सत्तावनी रोब से, धाक से, धांधली से, धुआँ से हम पर शासन करती है। यह आँख खोलते ही कुचल कुचल कर हमें दब्बू और कायर बनाती है। और किस लिए, जरा सोचो तो, मुट्ठी भर मनुष्यों को अरुण, वरुण और कुबेर बनाए रखने के लिए मुट्ठी भर मन चले संसार की मनुष्यता की मिट्टी पलीत करें, परमात्मा प्रदत्त स्वाधीनता का संहार करें, छे, नाश हो ऐसे मनचलों का।
ऐसे ही अंट संट ये बातूनी बका करते हैं बाबू। जब भी चार छोकरे जुड़े, तभी यही चर्चा। लाल के साथियों का मिजाज भी उसी सा अल्हड़ बिल्हड़ मुझे मालूम पड़ता है। ये लड़के ज्यों ज्यों पढ़ते जा रहे हैं त्यों त्यों बक बक में बढ़ते भी जा रहे हैं। ये बुरा है। लाल की माँ, मैंने गहरी सांस ली। जमींदारी के कुछ ज़रूरी काम से चार पाँच दिनों के लिए बाहर गया। लौटने पर बंगले में घुसने से पूर्व लाल के दरवाजे पर नज़र पड़ी तो वहाँ एक भयानक सन्नाटा सा नज़र आया, जैसे घर उदास हो, रोता हो। भीतर आने पर मेरी धर्मपत्नी मेरे सामने उदास खड़ी हो गई। तुमने सुना? नहीं तो कौन सी बात? लाल की माँ पर भयानक विपत्ति टूट पड़ी है। समझ गया। फिर भी विस्तृत विवरण जाने की को उत्सुक हो उठा। क्या हुआ? जरा साफ़ साफ़ बताओ। वही हुआ जिसका तुम्हें भय था। कल पुलिस की एक पलटन ने लाल का घर घेर लिया था। बारह घंटे तक तलाशी हुई। लाल उसके बारह पंद्रह साथी सभी पकड़ लिए गए। सभी लड़कों के घरों की तलाशी हुई। सबके घर से भयानक भयानक चीज़ें निकली हैं। लाल के यहाँ? उसके यहाँ भी दो पिस्तौल, बहुत से कारतूस और पत्र पाए गए हैं। सुना है उन पर हत्या, षड्यंत्र, सरकारी राज्य पलटने की चेष्टा आदि अपराध लगाए गए हैं। हम्म मैंने ठंडी सांस ली। मैं तो महीनों से चिल्ला रहा था कि यह लड़का धोखा देगा। अब वह बूढ़ी बेचारी मरी वह कहाँ है? तलाशी के बाद तुम्हारे पास आई? जानकी मेरे पास कहाँ आई? बुलवाने पर भी कल नकार गई। नौकर से कहा, पराठे बना रही हूँ, हलवा तरकारी भी बनाना है, नहीं तो वे बच्चे हवालात में मुरझा न जाएँगे। जेल वाले और उत्साही बच्चों की दुश्मन यह सरकार उन्हें भूखों मार डालेगी, मगर मेरे जीते जी यह नहीं हो सकता। वह पागल है, भोगेगी। मैं दुख से टूटकर एक चारपाई पर बहरा पड़ा। मुझे लाल के कर्मों का घोर खेद हुआ। इसके बाद प्रायः एक वर्ष तक मुकदमा चलता रहा। कोई भी अदालत के कागज़ उलटकर देख सकता है। सीआईडी ने और उसके मुख्य सरकारी वकील ने उन लड़कों पर बड़े बड़े दोषारोप किए। उन्होंने चारों ओर गुप्त समितियाँ स्थापित की थी। उनके खर्चे और प्रचार के लिए डाके डाले थे। सरकारी अधिकारियों के यहाँ रात में छापा मारा, शस्त्र एकत्र किए थे। पलटन में उन्होंने बगावत फैलाने का प्रयत्न किया था। उन्होंने न जाने कहाँ, न जाने किस पुलिस के दरोगे को मारा, न जाने कहाँ, न जाने किस पुलिस सुपरिंटेंडेंट को। ये सभी बातें सरकार की ओर से प्रमाणित की गईं। उधर उन लड़कों की पीठ पर कौन था? प्राय कोई नहीं। सरकार के डर के मारे पहले तो कोई वकील ही उन्हें नहीं मिल रहा था, फिर एक बेचारा मिला भी तो नहीं का भाई।
हाँ, उनकी पैरवी में सबसे अधिक परेशान वह बूढ़ी रहा करती थी। वह सुबह शाम उन बच्चों को लोटा, थाली, जेवर आदि बेच बेच कर भोजन पहुंचाती, फिर वकीलों के यहाँ जाकर दांत निपोड़ती, गिड़गिड़ाती, कहती, सब झूठ है। जाने कहाँ से पुलिस वालों ने ऐसी ऐसी चीज़ें हमारे घरों में पैदा कर दी हैं। लड़के केवल बातूनी हैं। हाँ, मैं भगवान के चरण छूकर कह सकती हूँ। तुम जेल में जाकर देख आओ वकील बाबू, भला ये फूल से बच्चे हत्या कर सकते हैं। उसका तन सूख कर कांटा हो गया, कमर झुककर धनुष सी हो गई, आँखें निस्तेज, मगर उन बच्चों के लिए दौड़ना, हाय हाय करना उसने बंद न किया। कभी कभी सरकारी नौकर, पुलिस या वार्डर उस पर झुंझलाकर उसे झिड़क देते, धकिया देते। तब वह खड़ी हो जाती, छड़ी के सहारे कमर सीधी कर, अरे अरे, ये कैसे जवान हो, कैसे आदमी हो? मैं तो उन भोले बच्चों के लिए दौड़ती मरती हूँ और तुम मुझे धक्के दे रहे हो। मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है भैया? उसको अंत तक यही विश्वास रहा, यह सब पुलिस की चालबाजी है। अदालत में जब दूध का दूध और पानी का पानी किया जाएगा, तब वे बच्चे ज़रूर बेदाग छूट जाएँगे। वे फिर उसके घर में लाल के साथ आएँगे, हा हा हो हो करेंगे, उसे माँ कहकर पुकारेंगे। मगर उस दिन उसकी कमर टूट गई जिस दिन ऊँची अदालत ने भी लाल को, उस बंगड़ लठैत को तथा दो और लड़कों को फांसी और दस दस वर्ष से सात वर्ष तक की कड़ी सजाएँ दी। वह अदालत के बाहर झुकी खड़ी थी। बच्चे बेड़ियाँ बजाते, मस्ती से झूमते बाहर आए। सबसे पहले उस बंगड़ की नज़र उस पर पड़ी। माँ, वह मुस्कुराया। अरे, हमें तो हलवा खिला खिलाकर तूने गधे सा तगड़ा कर दिया है। ऐसा कि फांसी की रस्सी टूट जाए और हम अमर के अमर बने रहें। मगर तू स्वयं सूख कर कांटा हो गई है। क्यों पगली, तेरे लिए घर में खाना नहीं है क्या? माँ, उसके लाल ने कहा, तू भी जल्दी वहीं आना जहाँ हम लोग जा रहे हैं। यहाँ से थोड़ी देर का रास्ता है माँ, एक सांस में पहुंचेगी। वहीं हम स्वतंत्रता से मिलेंगे, तेरी गोद में खेलेंगे, तुझे कंधे पर उठाकर इधर से उधर दौड़ते फिरेंगे। समझती है ना, वहाँ बड़ा आनंद है। आवेगी ना माँ? बंगड़ ने पूछा। आवेगी ना माँ? लाल ने पूछा। आवेगी ना माँ? फांसी दंड प्राप्त दो दूसरे लड़कों ने भी पूछा। और वह बकर बकर उनका मुँह ताकती रही। तुम कहाँ जाओगे पगलो?
जब से लाल और उसके साथी पकड़े गए, तब से शहर या मोहल्ले का कोई भी आदमी लाल की माँ से मिलने से डरता था। उसे रास्ते में देखकर जाने पहचाने बगले झांकने लगते। मेरा स्वयं अपार प्रेम था उस बेचारी बूढ़ी पर, मगर मैं भी बराबर दूर ही रहा। कौन अपनी गर्दन मुसीबत में डालता विद्रोही की माँ से संबंध रखकर? उस दिन ब्यालू करने के बाद कुछ देर के लिए पुस्तकालय वाले कमरे में गया। वहीं किसी महान लेखक की कोई महान कृति क्षण भर देखने के लालच से मैंने मैजिनी की एक जिल्द निकालकर उसे खोला। उसके पहले ही पन्ने पर पेंसिल की लिखावट देखकर चौंका। ध्यान देने पर पता चला लाल का वह हस्ताक्षर था। मुझे याद पड़ गई तीन बरस पूर्व उस पुस्तक को मुझसे मांग कर उस लड़के ने पढ़ा था। एक बार मेरे मन में बड़ा मोह उत्पन्न हुआ उस लड़के के लिए। उसके वफादार पिता रामनाथ की दिव्य और स्वर्गीय तस्वीर मेरी आँखों के आगे नाच गई। लाल की माता पर उस नालायक के सिद्धांतों, विचारों या आचरणों के कारण जो वज्रपात हुआ था, उसकी एक ठेस मुझे भी उसके हस्ताक्षर देखते ही लगी। मेरे मुँह से एक गंभीर, लाचार, दुर्बल सांस निकल कर रह गई। पर दूसरे ही क्षण पुलिस सुपरिंटेंडेंट का ध्यान आया। उसकी भूरी, सुहावनी, अमानवीय आँखें, मेरी आप सुखी तो जग सुखी, आँखों में वैसी ही चमक गई जैसे उजाड़ गाँव के सिवाने में कभी कभी भूतही चिंगारी चमक जाया करती है। उसके रूखे फौलादी हाथ जिनमें लाल की तस्वीर थी, मानो मेरी गर्दन कांपने लगी। मैं मेज पर से इरेजर उठाकर उस पुस्तक पर से उसका नाम उधेड़ने लगा। उसी समय मेरी पत्नी के साथ लाल की माँ वहाँ आई। उसके हाथ में एक पत्र था। अरे, मैं अपने को रोक ना सका। लाल की माँ, तुम तो बिल्कुल पीड़ी पड़ गई हो। तुम इस तरह मेरी ओर निहारती हो, मानो कुछ देख ही नहीं रही हो। ये हाथ में क्या है? उसने चुपचाप पत्र मेरे हाथ में दे दिया। मैंने देखा उस पर जेल की मोहर थी। सजा सुनाने के बाद वह वहीं भेज दिया गया था। ये मुझे मालूम था। मैं पत्र निकालकर पढ़ने लगा। वह उसकी अंतिम चिट्ठी थी। मैंने कलेजा रूखा करके उसे ज़ोर से पढ़ा। माँ, जिस दिन तुम्हें यह पत्र मिलेगा, उसके ठीक सवेरे मैं बाल अरुण के किरण रथ पर चढ़कर उस ओर चला जाऊँगा। मैं चाहता तो अंत समय तुमसे मिल सकता था, मगर इससे क्या फ़ायदा? मुझे विश्वास है तुम मेरी जन्म जन्मांतर की जननी ही रहोगी। मैं तुमसे दूर कहाँ जा सकता हूँ? माँ, जब तक पवन सांस लेती है, सूर्य चमकता है, समुद्र लहराता है, तब तक कौन मुझे तुम्हारी करुणामयी गोद से दूर खींच सकता है?
दिवाकर थमा रहेगा, अरुण रथ लिए जमा रहेगा, मैं, बंगड़, वह वह सभी तेरे इंतज़ार में रहेंगे। हम मिले थे, मिले हैं, मिलेंगे। हाँ माँ, तेरा लाल। कांपते हाथ से पढ़ने के बाद पत्र को मैंने उस भयानक लिफाफे में भर दिया। मेरी पत्नी की विकलता हिचकियों पर चढ़कर कमरे को करुणा से कंपाने लगी। मगर वह जानकी ज्यों की त्यों लकड़ी पर झुकी, पूरी खुली और भावहीन आँखों से मेरी ओर देखती रही। मानो वह उस कमरे में थी ही नहीं। क्षण भर बाद हाथ बढ़ाकर मौन भाषा में उसने पत्र मांगा और फिर बिना कुछ कहे कमरे के, घर के, फाटक के बाहर हो गई। डुगुर डुगुर लाठी टेकती हुई। इसके बाद शून्य सा होकर मैं धम्म से कुर्सी पर गिर पड़ा। माथा चक्कर खाने लगा। उस पाजी लड़के के लिए नहीं, उस सरकार की क्रूरता के लिए भी नहीं, उस बेचारी भोली बूढ़ी जानकी लाल की माँ के लिए। ओह, वह कैसी स्तब्ध थी। उतनी स्तब्धता किसी दिन प्रकृति को मिलती तो आंधी आ जाती, समुद्र पाता तो बौखला उठता। जब एक का घंटा बजा, मैं जरा सगबगाया। ऐसा मालूम पड़ने लगा मानो हरारत पैदा हो गई है। माथे में, छाती में, रग रग में। पत्नी ने आकर कहा, बैठे ही रहोगे, सोओगे नहीं? मैंने इशारे से उन्हें जाने को कहा। फिर मैजिनी की जिल्द पर नज़र गई, उसके ऊपर पड़े रबर पर। फिर अपने सुखों की, जमींदारी की, धनिक जीवन की, उस पुलिस अधिकारी की निर्दय, नीरस, निस्सार आँखों की स्मृति कलेजे में कंपन कर गई। फिर रबर उठाकर मैंने उस पाजी का पेंसिल खचित नाम पुस्तक की छाती पर से मिटा डालना चाहा। माँ! मुझे सुनाई पड़ा। ऐसा लगा गोया लाल की माँ करा रही हो। मैं रबर हाथ में लिए दहलाते दिल से खिड़की की ओर बढ़ा, लाल के घर की ओर देखने के लिए, पर चारों ओर अंधकार था, कुछ नहीं दिखाई पड़ा। कान लगाने पर कुछ सुनाई भी नहीं पड़ा। मैं सोचने लगा, भ्रम होगा। वह अगर कराहती होती तो एकाध आवाज़ और अवश्य सुनाई पड़ती। वह कराहने वाली औरत है भी नहीं। रामनाथ के मरने पर भी उस तरह नहीं घिघियाई थी जैसे साधारण स्त्रियाँ ऐसे अवसरों पर तड़पा करती हैं। मैं पुनः उसी को सोचने लगा। वह उस नालायक के लिए क्या नहीं करती थी। खिलौने की तरह, आराध्य की तरह उसे दुलारती और संवारती थी। पर आहरे छोकरे, माँ! फिर वही आवाज़, ज़रूर जानकी रो रही है, वैसे ही जैसे कुर्बानी के पूर्व गाय रोवे। ज़रूर वही विकल, व्यथित, विवश बिलख रही है। हाय री माँ! अभागिनी वैसे ही पुकार रही है, जैसे वह पाजी गाकर, मचल कर, स्वर को खींचकर उसे पुकारता था। अंधेरा धूमिल हुआ, फीका पड़ा, मिट चला, उषा पीली हुई, लाल हुई, अरुण रथ लेकर वहाँ क्षितिज के उस छोर पर आकर पवित्र मन से खड़ा हो गया। मुझे लाल के पत्र की याद आई। माँ! मानो लाल पुकार रहा था। मानो जानकी प्रतिध्वनि की तरह उसी पुकार को गा रही थी। मेरी छाती धक धक करने लगी। मैंने नौकर से पुकार कर कहा, देखो तो लाल की माँ क्या कर रही है? जब वह लौटकर आया, तब मैं एक बार पुनः मेज और मेजिनी के सामने खड़ा था। हाथ में रबड़ लेकर उसी उसी उद्देश्य से। उसने घबराए हुए स्वर में कहा, हुजूर, उनकी तो अजीब हालत है। घर में ताला पड़ा है। वह दरवाजे पर पाँव पसारे, हाथ में कोई चिट्ठी लिए, मुँह खोले, मरी बैठी हैं। हाँ सरकार, विश्वास मानिए, वह मर गई हैं। सांस बंद है, आँखें खुली।